जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ ज़बरदस्त उपाय। एक बार ये उपाय करने से माता काली आपकी हर इच्छा तुरंत पूरी करती है। आप खुद देख लो एक बार करके इसका चमत्कार। जी हाँ भक्तों, आज मैं आपको कुछ नहीं बताऊंगी, बस एक छोटा सा उपाय बताऊंगी, जो उपाय आप अपने घर में भी कर सकते हैं। अगर घर में ना करना चाहें तो बाहर भी जाकर कर सकते हैं। आपको कुछ भी नहीं करना, इस उपाय में कोई कठिनाई नहीं है। बस मैं जो जैसे आपको बताऊंगी, आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है और अच्छे से इसको समझना है और ध्यान से इसे सुनना है। और जितने भी काली माता के भक्त हैं, जिन भक्तों की इच्छाएं मनोकामनाएं पूरी नहीं होती, जो लोग माता के दरबार में अर्जी लगा देते हैं, अरदास लगा देते हैं, लेकिन तब भी उनकी कोई सुनवाई नहीं होती, तो ये वीडियो उन्हीं भक्तों के लिए होने वाली है। क्योंकि मैं जो उपाय बताने जा रही हूँ, इस उपाय को एक बार करके आप छोड़ दो, उसके बाद आपको देखो कि हर दिन आपको चमत्कार दिखेंगे। जो आपकी मनोकामना पूरी नहीं हो रही थी, जो इच्छाएं आपकी अधूरी पड़ी थी, वो अब जाके इस उपाय को करने से तुरंत पूरी होगी। करेगा कौन? माता काली। तो मैं आपको सब कुछ वीडियो के माध्यम से बताऊंगी। और बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहती हूँ। अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुंचे। तो देखिए भक्तों, जो मैं आपको उपाय बताने जा रही हूँ, इस उपाय को आप घर में भी कर सकते हो, ठीक है। अगर घर में ना करना चाहो तो बाहर भी कर सकते हो, आपकी श्रद्धा के ऊपर है, जहाँ भी आप करना चाहते हो आसानी से इस उपाय को कर सकते हो। इस उपाय को करने के लिए आपको कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी जो मैं आपको वीडियो में ही बताऊंगी। सबसे पहले देखिए, ये वीडियो उन भक्तों के लिए है जिनकी कोई मनोकामना पूरी नहीं होती, कोई इच्छा पूरी नहीं होती। माता के आगे उन्होंने अर्जी भी लगा दी, अरदास भी लगा दी, बहुत मनोकामनाएं मांग ली, लेकिन कोई भी अभी तक उनकी सुनवाई नहीं हो रही है। और कहने को पूजा पाठ भी अपने घर में बहुत करते हैं, माता के अनेक मंत्रों का जाप भी करते हैं और उसी के साथ साथ बहुत कुछ करते हैं, लेकिन फिर भी उनकी इच्छाएं पूरी नहीं होती हैं। तो देखिए भक्तों, आप घबराइए मत, इस वीडियो को देखते रहिए और मैं आपको बता रही हूँ। सबसे पहले आपको एक खप्पर लेना है मट्टी का, ठीक है। मट्टी के खप्पर को पानी में भिगा के थोड़ी देर पाँच से दस मिनट तक रख देना। उसके बाद आपको उसमें उपले जो होते हैं ना, गोबर के कंडे जो होते हैं, तोड़ तोड़ के चार टुकड़े छोटे छोटे से आपको उपले के उसके अंदर डाल देने हैं और दो कपूर आपको साथ में रख देने हैं।
उसके बाद सबसे पहले कपूर को जलाना माता काली का नाम लेके, ठीक है। कपूर को जला के जैसे ही उसमें अग्नि आती रहेगी तो सरसों का तेल थोड़ा थोड़ा उसमें डालते रहना। सरसों का तेल डालने के बाद सबसे पहले माता को पाँच बतासे और दस लौंग माँ काली के नाम से एक एक करके चढ़ाते जाओ, ठीक है। उसके बाद नींबू लो, नींबू को चक्कू से काट के दो लौंग उसमें लगा के और लाल सिंदूर के टीका लगा के माता को ये सबसे बड़ी भेंट दे दो, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को एक लेना है सूखा गोला। सूखा गोला आपको माता को साबुत ही चढ़ा देना है। क्यों चढ़ाना है? आपकी मनोकामना को पूरा करने के लिए, ठीक है। उसके बाद आपको काले तिल लेने हैं, पीली सरसों लेनी है और हवन की आपको छोटी सी सामग्री लेनी है जो दुकान पे आपको मिल जाएगी। तो हवन सामग्री में काले तिल, पीली सरसों मिला के माँ भगवती का मंत्र जपो। कौन सा मंत्र जपना है? ओम नमो नमो महाकाली, दोनों हाथ बजाए ताली, जा बैठी पीपल की डाली, तेरा बचन न जाए खाली, शमशान में विराजने वाली काली महाकाली, मेरी मनोकामनाएं मेरी इच्छाएं तुरंत पूरी कर मेरी महाकाली। दुहाई तुझे गुरु गोरखनाथ की, दुहाई तुझे ईश्वर मचंद्रनाथ की, दुहाई तुझे ढाके बंगाल की, दुहाई तुझे कामरूदेश कामाख्या की, ठीक है। यही मंत्र है जो मैंने बताया है आपको। इसको लिख लेना, लिखने के बाद इसको अच्छे से याद करके फिर ही आप इस उपाय को करना। अब ये मंत्र आपको कितनी बार जपना है? कम से कम आपको ये मंत्र 21 बार बोलना है और साथ में आपको उसी खप्पर में, जिस खप्पर में आपने माता को भोग दिया है ना, उसी खप्पर में चुटकी भर आपको एक एक करके, जैसे आपने एक बार मंत्र बोला तो हवन सामग्री काले तिल और पीली सरसों उसमें मिक्स करके उसको चुटकी भर उठा के अग्नि में डाल दो, फिर मंत्र बोलो, फिर चुटकी भर उठाओ, फिर अग्नि में डाल दो, ठीक है। इस तरीके से आपको 21 आहुति देनी है इस मंत्र की। और साथ में क्या क्या चीज़ें चढ़ानी है ये तो मैंने बता ही दिया है। और माता काली से पहले बोल कर चढ़ाना कि माता ये उपाय मैं इसलिए कर रहा हूँ कि मैंने जो अरदास मनोकामना इच्छाएं तुमसे मांगी है वो मेरी अभी तक पूरी नहीं हुई है, ना मेरी कोई सुनवाई हुई है, तब जाके मैं ये उपाय बताया हुआ कर रहा हूँ। हमारे चैनल का नाम ले देना और इस उपाय को शुरू कर देना। उसके बाद आप एक बार करके देख लो, उसके बाद आपको खुद चमत्कार दिखेगा कि जो इच्छाएं मनोकामनाएं आपकी पूरी नहीं होती थी वो कैसे आपकी तुरंत पूरी होने लग रही हैं। और माँ काली का धन्यवाद आप खुद अपने दिल से करेंगे जब आपकी मनोकामनाएं तुरंत पूरी होगी। तो मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है। अगर कुछ पूछना है तो नीचे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव। और जो आपने भोग दिया है सारा दूसरे दिन ठंडा होने के बाद पीपल पे रखिए आना।